नमस्कार दोस्तों, केंद्र सरकार ने 24 अक्टूबर को जस्टिस संजीव खन्ना को भारत का अगला मुख्य न्यायाधीश मतलब कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया नियुक्त किया। अब जिसके लिए वन वीक पहले सीजीआई डीवाई चंद्रचूड़ द्वारा की गई सिफारिश को औपचारिक रूप से मंजूरी दे दी गई थी। जी हाँ, इस पर स्टैंप लगा दी गई थी। और सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज जस्टिस खन्ना 10 नवंबर को सीजीआई चंद्रचूड़ के सेवानिवृत्त होने के बाद, ठीक है, एक दिन बाद 11 नवंबर को अपनी शपथ लेंगे और इस पद को ग्रहण करने वाले हैं। अब संजीव खन्ना 13 मई 2025 को अपनी सेवानिवृत्त तक 6 महीने से कुछ अधिक समय तक इस पद पर रहेंगे, मतलब कि इनका जो कार्यकाल है वो रहेगा केवल सिक्स मंथ प्लस का कुछ दिन और। अब यहाँ पर आपको एक चीज़ और ध्यान रखनी है कि सीजीआई चंद्रचूड़ का दो साल का कार्यकाल हाल के सालों में सबसे लंबे कार्यकाल में से एक है। जी हाँ, आपको ध्यान रखना है कि अब तक जितने भी सीजीआई बने हैं भारत के इतिहास में सबसे लंबा कार्यकाल डीवाई चंद्रचूड़ जी का है। अब हम बात करते हैं कि इस वीडियो में कि आखिरकार इनकी नियुक्ति कैसे होती है, वो आपको ध्यान रखना है। उस प्रोसीजर को हम बोलते हैं MOP, this is called memorandum of procedure of appointment of supreme sorry high court जजेस। अब यहाँ पर एमओपी में यह कहा गया है कि भारत के मुख्य न्यायाधीश के पद पर नियुक्ति सर्वोच्च न्यायालय के सबसे वरिष्ठ न्यायाधीशों की होनी चाहिए। जी हाँ, जो सबसे अधिक जिसके पास एक्सपीरियंस होगा, जिसका कार्यकाल सबसे अधिक रहेगा और जो एज के हिसाब से भी अधिक होगा, वो इस पद के लिए क्या होगा, एलिजिबल होगा, उपयुक्त माना जाएगा। और 1999 मतलब कि 1999 में एमओपी पर सहमति बनने से पहले सीजीआई के बाद सर्वोच्च न्यायालय के सबसे वरिष्ठ न्यायाधीशों के परंपरा के अनुसार शीर्ष पद पर पद उन्नत मतलब कि प्रमोट किया जाता था। और यहाँ पे एमओपी में निर्धारित प्रक्रिया के अनुसार जो भारत के करंट जो हमारे सीजीआई होते हैं, जो वर्तमान में हमारे डीवाई चंद्रचूड़ जी हैं, इनकी सिफारिश का जो वेटेज होता है वो काफ़ी अधिक होता है। और ध्यान रखिएगा कि जो करंट के जो सीजीआई होंगे उनके नियर के जो एज के जो आपके जज होंगे उनके प्रमोशन के चांसेस काफ़ी अधिक होते हैं। और बाय डिफ़ॉल्ट एमओपी भी यही उनको देता है राइट कि वही बने अगले सीजीआई। तो यहाँ पे सिफारिश प्राप्त होने के बाद अब केंद्रीय विधि न्याय मंत्री प्रधानमंत्री को सिफारिश प्रस्तुत करेंगे, राइट, जो नियुक्ति के मामले में राष्ट्रपति को सलाह भी देंगे अपने कि भैया ये वजह क्या है कि हम इनको क्यों चाहते हैं सीजीआई बनाना वगैरह वगैरह। तो एक फाइल प्रोसीजर चलता है, उस प्रोसीजर को फॉलो करना पड़ता है, सबके साइन होते हैं, सबके स्टैंप लगती है, उसके बाद फाइनली वो सीजीआई बन जाते हैं। और अगले सीजीआई की नियुक्ति पर अंतिम निर्णय टेक्निकल रूप से अगर हम बात करें तो टेक्निकली ये केंद्र सरकार के पास पूरा जाता है राइट, लेकिन इसका प्रोसीजर इस तरह से घूम घूम के जाता है कि पता नहीं चलता कि राइट है किसके पास एग्जैक्ट। जी हाँ, करंट के सीजीआई के पास में है, या फिर दोस्तों कानून मंत्री के पास में है, या फिर दोस्तों केंद्रीय विधि के पास में है, या फिर राष्ट्रपति के पास में है। तो हर चीज़ का एक प्रोसीजर होता है, इसलिए थोड़ा समय लग जाता है। अब यहाँ पे आपको एक चीज़ और ध्यान रखनी है कि परंपरा के अनुसार केंद्र उसी व्यक्ति को नियुक्त करता है जिसे पीठासीन सीजीआई अपने उत्तराधिकारी के रूप में सिफारिश करता है। सच्चाई वास्तविक रूप से यह है।
और सुप्रीम कोर्ट के सभी न्यायाधीशों को पैंसठ वर्ष की आयु में सेवानिवृत्त होना होता है और मैक्सिमम जो कार्यकाल होता है वो होता है सिक्स ईयर का, ध्यान रखिएगा। लेकिन जो सीजीआई मैक्सिमम जो बने हैं ना अब तक, मैक्सिमम जिसका ड्यूरेशन रहा है वो है हमारे डी वाई चंद्रचूड़ जी। एक्चुअली सिक्स वर्ष तक पहुंचने के लिए ना, मतलब सिक्स वर्ष का कार्यकाल पूरा करने के लिए एक थोड़ा सा इसके पीछे लॉजिक थोड़ा सा अजीब है, क्योंकि यहाँ पर जो वर्तमान के सीजीआई हैं आप उनकी एज चेक करिएगा, अगर वो छः महीने बाद ही रिटायर हो रहे हैं तो मतलब कि पैंसठ वर्ष की एज वो क्रॉस कर रहे हैं, तो सीजीआई के पद तक पहुंचने के लिए कितना अच्छा एक्सपीरियंस चाहिए। तो एक पैंसठ वर्ष के आसपास जो पहुंचने वाले होते हैं उनको ही भारत का सीजीआई बनाया जाता है, ये हम कह सकते हैं। ये आपके सामने लिस्ट है कि अपकमिंग, मतलब कि आने वाले समय में कौन-कौन से सीजीआई हमारे बन सकते हैं। लेकिन दोस्तों इस, इस लिस्ट में थोड़े बहुत फेरबदल हो सकते हैं। उसके पीछे की वजह यह कि अगर कोई, जी हाँ, सीजीआई पद नहीं चाहता कि भैया मुझको नहीं चाहिए, मेरी हेल्थ अलाउ नहीं करती, अब मैं ऑफिस नहीं आ सकता हूँ, कोर्ट नहीं आ सकता हूँ, तो वो क्या करते हैं, अपने लिस्ट से नाम हटा सकते हैं, या फिर खुदा ना खास्ता भगवान ना करे अगर किसी की मृत्यु हो जाती है, जी हाँ, इस लिस्ट से ज्वाइनिंग की डेट से पहले पहले, तो वो नाम कट हो जाएगा यहाँ से। तो इसमें फेरबदल हो सकता है। लेकिन अभी दोस्तों जो ऑथेंटिक जो जानकारी है उसके हिसाब से जो अब अपकमिंग हमारे सीजीआई होंगे उनकी लिस्ट को आप ध्यान से देखिएगा, क्योंकि ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे आप मुझे एक कमेंट ये करोगे कि आखिरकार जो हमारे अगले जो सीजीआई होंगे संजीव खन्ना जी, ये कौन से क्रम के सीजीआई होंगे? जी हाँ, क्रम के अनुसार। पॉज करिए वीडियो को, बहुत ही लड्डू क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन है, आप मुझे कमेंट कर सकते हो। अब यहाँ पे आप सबके मन में एक सवाल शायद रेज हो रहा होगा, क्या सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठतम न्यायाधीश को मुख्य न्यायाधीश नियुक्त करने की परंपरा कभी टूटी है या फिर नहीं टूटी है? तो उसका साफ-साफ जवाब ये है कि हाँ, इस परंपरा को पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने खारिज कर दिया था, जिनकी सरकार 1973 में तीन वरिष्ठ न्यायाधीश जस्टिस जे एम सेलत, ठीक है, और एक थे आपके के एस हेगड़े और एक थे आपके ए एन ग्रोवर को दरकिनार करते हुए जस्टिस ए एन रे को मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त करने की सिफारिश करी गई थी। और जस्टिस रे को इंदिरा गांधी की सरकार के प्रति अपने वरिष्ठ सहयोगियों की तुलना में अधिक अनुकूल माना जाता था और उनकी नियुक्ति की घोषणा सुप्रीम कोर्ट के द्वारा केशवानंद भारती मामले में एक ऐतिहासिक आदेश सुनाए जाने के एक दिन बाद की गई थी और जिसमें मूल संरचना सिद्धांत निर्धारित किया गया था और जस्टिस रे तेरह जजों की बेंच के सात से छः के फैसले में अल्पमत का हिस्सा थे। लेकिन ये फाइनली क्या बने, भारत के मुख्य न्यायाधीश बने थे। तो एक बार पहली बार ऐसा हुआ था कि जब वरिष्ठता के आधार पर मुख्य न्यायाधीश नियुक्त ना करते हुए एक, जी हाँ, इंदिरा गांधी जो पीएम थी और उनकी सिफारिश पर डायरेक्ट इनको प्रमोट कर दिया गया था। तो हम कह सकते हैं कि ये परंपरा एक बार ब्रेक हुई है।
अब बात करते हैं कि आखिरकार जो ये एमओपी है, मतलब कि memorandum of procedure of appointment of high court जजेस का क्या प्रोसीजर है, इसको समझने का प्रयास करते हैं। सो गाइस, पहला न्यायाधीश मामला 1981 में और सेकंड सेकंड न्यायाधीश मामला 1993 में और थर्ड न्यायाधीश मामला उन्नीस सौ अट्ठानवे में सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय के बाद किसी भी हाई कोर्ट में और सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीशों की नियुक्ति के लिए एक सहकर्मी चयन प्रक्रिया की स्थापना की गई थी, राइट, जिसे अब हम बोलते हैं कॉलेजियम। जी हाँ, सर्वोच्च न्यायालय कॉलेजियम के रूप में जिसको अब हम जानते हैं। और इस कॉलेजियम में सर्वोच्च न्यायालय के सबसे वरिष्ठ न्यायाधीश शामिल होते हैं और केंद्र टेक्निकल रूप से इसकी सिफारिश को स्वीकार करने के लिए बाध्य होता है। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि कॉलेजियम जो हमारा बन रखा है उस वो काफ़ी सशक्त होता है और कॉलेजियम पर हर बार सवाल उठते ही उठते हैं। आपको याद होगा डी वाई चंद्रचूड़ जी जब जिस समय जब वो सी जी आई बने थे, बहुत जल्दी कम एज के अंदर वो प्रमोट हो रहे हैं लगातार। अब इस पर यह सवाल उठाया गया था कि कहीं ना कहीं इनके जो फादर हैं वो ऑलरेडी सी जी आई हैं और इतनी कम एज में लगातार इन्होंने बैक टू बैक प्रमोशन प्राप्त करे हैं, तो कॉलेजियम पर भी कहीं ना कहीं सवाल उठाए गए थे। लेकिन दोस्तों ये कैपेबल हैं, मैं मानता हूँ इस चीज़ को लेकर के, लेकिन अब कहीं ना कहीं रिटायरमेंट की एज जैसे जैसे इनके पास आ रही है और उनकी टीका टिप्पणी जिस तरह से हो रही है, खासतौर पर जो उन्होंने टीका टिप्पणी करी थी हाँ अयोध्या राम मंदिर को लेकर के, इन्होंने जब ये कहा था कि जब थ्री मंथ के लिए ये केस उनके पास में आया था तो उनकी हेल्प किसने करी थी इस केस को सॉल्व करने के लिए? जी हाँ, आप सीजीआई हैं, आप भारत के मुख्य न्यायाधीश हैं और यहाँ पे भारत का जो न्यायपालिका होता है वो चलता है भारत के संविधान के आधार पर, वो चलता है भारत की धारा के आधार पर, वो चलता है भारत के पीनल कोड के आधार पर। दोस्तों ये देखिएगा आप स्क्रीनशॉट, और इसको लेकर के मैंने डिस्कस किया था अपने लास्ट वीडियो में, बार बार इसको डिस्कस करके ना आपका टाइम खर्च करूंगा ना ही अपना। वापस आता हूँ टॉपिक की तरफ। और एमओपी को पहली बार 1999 में तैयार किया गया था और नियुक्ति की प्रक्रिया और नियुक्ति प्रक्रिया के मामले में केंद्र, सुप्रीम कोर्ट और उच्च न्यायालय के दायित्वों को बताता है। और ये दस्तावेज इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि न्यायाधीशों की नियुक्ति की कॉलेजियम प्रणाली एक न्यायिक नवाचार है, एक नया विचार भी है और जिसे कानून या संविधान के पाठ के माध्यम से अनिवार्य नहीं किया गया। और 2015 में सुप्रीम कोर्ट ने राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग, जिसे हम बोलते हैं एन जे ए सी, नाम तो आपने सुना होगा इसका, इसको लाने वाले संवैधानिक संशोधन को रद्द कर दिया और इससे केंद्र को न्यायाधीश की सिफारिश करने की प्रक्रिया में अधिक प्रभाव रखने की अनुमति मिल जाती है। और इस निर्णय के बाद 2016 में एमओपी पर फिर से बातचीत की गई। हालांकि सरकार ने पिछले साल तक ये कहा है कि इसे अभी भी अंतिम रूप दिया जा रहा है। दोस्तों आज के इस वीडियो में बस कल इतना ही। मिलता हूँ जल्द अपने वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। धन्यवाद कहने से पहले जी हाँ, आप मुझे कमेंट करके पक्का बताना कि आखिरकार ये जो हमारे आने वाले 11 नवंबर को, जी हाँ, जो सीजीआई संजीव खन्ना जी अपनी ओथ लेंगे, तो ये कौन से क्रम के हमारे भारत के सीजीआई बनने वाले हैं? जी हाँ, बीसवें, इक्कीसवें, बाईसवें, तेईसवें, अट्ठारहवें, ग्यारहवें, कौन से क्रम के? कमेंट करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।